भारते बाजारों में आज लगतार दूसरे दिने काफी ज्यादा सेल आफ देखने को मिला है अगर निफ्टी की बात करें तो निफ्टी सुरुवाती दौर पे 11600 की लेवल पे ओपनिंग दिखाया जो कि उसका काफी क्रूशियल लेवल था जहांसे ब्रेक आउंट और ब्रे तो आज के सत्र में निफ्टी उसके भी नीचे चला गया है अभी 11480 से 11490 के रेंज पर ट्रेट करते हुए नजर आ रहा है तो यही एक्सपेक्टेशन रहेगी कि अभी जितने भी शौट बिल्डप है वो डेरिवेटिव फ्रेंट पे 11300 के साइट पे बिल्डप होता अगर बैंक निफ्टी के बात करें तो बैंक निफ्टी अपने साइकलोजिकल 30,000 लेवल पर ट्रेट करते हुए नजर आ रहा है और जितने भी बैंकिंग सेक्टर के हेवी वेट काउंटर है HDFC, COTEK, ICICI, AXIS, SBI यह सब में काफी ज्यादा करेक्शन देखने को मिल रहे है तो एक्सपेक्टेट रहेगा कि आने वाले कुछ दिनों में बैंक निफ्टी में भी काफी करेक्शन देखने को मिल सकता है अभी के लिए राई यह रहेगी कि लोग अपने शॉर्ट साइट के बिल्डप आड़ करते रहें और कोई भी बाउंस पे शॉर्ट साइट रहना भी ज्यादा लाबदायक रहेगा